Hello friends, welcome to my YouTube channel BULL MARKETS। आपको पता होगा कि income tax की रिटर्न की ड्यू डेट काफी पास आ चुकी है, जो कि है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई। अगर आपने अभी तक income tax की रिटर्न फाइल नहीं की है और आपको ये समस्या है कि कौन सा फॉर्म आपको सिलेक्ट करना चाहिए, तो मैं आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करूंगा कि कौन से इनकम के लिए कौन सा फॉर्म सिलेक्ट करना चाहिए। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। सबसे पहले हम ITR 1 की बात करेंगे। आप कहीं पे जॉब करते हो और आपको कहीं से सैलरी मिल रही है तो आपको ITR 1 भरना है। आपके पास में कोई प्रॉपर्टी है जिसे आपने रेंट पे चढ़ा रखा है तो आपको ITR 1 भरना है। लेकिन अगर आपके पास में एक से ज्यादा प्रॉपर्टी है तो आपको ITR 2 भरना है। अदर सोर्सेज की इनकम जैसे कि किसी कंपनी का डिविडेंड मिला हो या फिर आपको कोई इंटरेस्ट मिला हो जैसे एफडी का इंटरेस्ट हो या फिर सेविंग्स बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट हो तो आपको ITR 1 भरना है। लेकिन अगर आपकी इनकम 50 लाख से ज्यादा है तो आपको ITR 2 भरना है। अगर आपने कोई शेयर मार्केट का ट्रांजैक्शन किया है जैसे कि सेल ऑफ शेयर किया है तो आपको ITR 2 भरना है। सिर्फ परचेस किया है और सेल नहीं किया है तो आपको ITR 1 ही भरना है। अगर म्यूचुअल फंड की बात करो तो कुछ रिडीम किया है म्यूचुअल फंड तो आपको ITR 2 भरना है। सिर्फ इन्वेस्टमेंट की है म्यूचुअल फंड्स में और सेल नहीं किया है तो आपको ITR 1 ही भरना है। अभी हम ITR 2 की बात करेंगे। अगर आपको कहीं से सैलरी मिली है या फिर आपके पास में एक से ज्यादा हाउस प्रॉपर्टी है जहां से आपको रेंट मिला है तो इन that case आपको ITR 2 फाइल करना पड़ेगा। अगर आपको Capital Gains हुआ है शॉर्ट टर्म या फिर long term, in that case आपको ITR 2 फाइल करना पड़ेगा। अगर एफ एंड ओ के ट्रांजैक्शन है या फिर इंट्राडे के ट्रांजैक्शन है तो इन that case आपको ITR 3 के साथ या फिर ITR 4 के साथ जाना होगा, डिपेंडिंग अपॉन द प्रॉफिट। अगर आपको कोई डिविडेंड या फिर इंटरेस्ट मिला है तो इन that case dividend या फिर इंटरेस्ट तो सारे ही रिटर्न्स में आपको मिल जाएगा, तो इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आपने सिर्फ परचेज किया है और सेल नहीं किया है तो I would suggest that you should file ITR 1। अभी हम ITR 3 की बात करेंगे। ITR 3 उन केसेस में लागू होता है जहां पे एफ एंड ओ के ट्रांजैक्शंस होते हैं या फिर इंट्राडे के ट्रांजैक्शंस होते हैं या फिर आपकी कोई ऐसी बिजनेस इनकम है जहां पे आपका प्रॉफिट 6% से कम का है, तो उन केसेस में आपको ऑडिट करवाना होता है। ऑडिट करवाने के बाद में आप रिटर्न फाइल कर सकते हैं इन ITR 3। एफ एंड ओ के केस के अंदर अगर आपको लॉस हुआ है या फिर आपका प्रॉफिट 6% ऑफ द टर्नओवर से नीचे है तो उन, उन केसेस में आपको ऑडिट करवाना होता है और आपको ITR 3 फाइल करनी होती है। बिजनेसेस के केस में आइदर आपका टर्नओवर काफी ज्यादा होगा बियॉन्ड द प्रिस्क्राइब लिमिट, या फिर आपका बिजनेस आपको वहां पे लॉस हुआ है, या फिर आपका जो टर्नओवर के हिसाब से 6% प्रॉफिट नहीं बन रहा है तो वहां पे आपको ऑडिट करवाना होता है और ITR 3 फाइल करनी होती है।
अभी हम ITR 4 की बात करेंगे। ITR 4 उन केसेस में लागू होता है जहां पे प्रिजम्पटिव टैक्सेशन के रूल्स फॉलो किए जाते हैं। मान के चलो आप ट्रेडिंग का या फिर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करते हो, उन केसेस में आपको मिनिमम 8% टर्नओवर का प्रॉफिट दिखाना होता है। मान के चलो आपने 1 लाख रुपए का टर्नओवर किया है, उसका 8% मिनिमम 8000 रुपीज तो आपको प्रॉफिट दिखाना ही होता है। अगर आप 8 के नीचे चले जाओगे तो आपको वहां पे ऑडिट कराना होगा और आपको ITR 3 फाइल करना होगा। इन केस ऑफ प्रोफेशनल्स आपको 50% ऑफ योर टर्नओवर इनकम में दिखाना होता है। अगर आप डॉक्टर, लॉयर या इंजीनियर हो तो वहां पे जितना भी आपका टर्नओवर होगा उसका मिनिमम 50% आपका नेट प्रॉफिट गिना जाएगा। उसके ऊपर होगा तो वो गिना जाएगा या फिर मिनिमम 50% पे आपको टैक्स पे करना ही होगा। अगर आपका कोई कैपिटल गेन का ट्रांजेक्शन है तो उसके लिए आपको ITR 3 भरना होगा, ITR 4 में वो नहीं होता है। अभी हम इसे एकदम सिंपल लैंग्वेज में समराइज कर लेंगे। आपको कोई सैलरी मिली है और डिविडेंड मिला है तो उस केस में आपको ITR 1 भरना है। अगर आपकी कोई म्यूचुअल फंड की एसआईपी चल रही है लेकिन आपने वहां रिडीम नहीं किया है कुछ भी, तो आपको वहां पे भी ITR 1 ही भरना है। अगर आपने परचेज किए शेयर्स तो आपको ITR 1 ही भरना है, लेकिन अगर आपने सेल किया है तो आपको ITR 2 भरना होगा जहां पे आपको Capital Gains हुआ होगा। अगर आपने एफ एंड ओ या फिर इंट्राडे की ट्रेडिंग की है तो आपको उस केस में अगर प्रॉफिट कम दिखाना है या फिर आपका लॉस है तो उस केस में आपको ITR 3 भरना है, वहां पे आपको ऑडिट भी करवाना होगा। लेकिन अगर आपके पास में सैलरी है, Capital Gains है, बिजनेस इनकम है और हाउस प्रॉपर्टी भी है तो आपको वहां पे ITR 3 भरना होगा। जस्ट आपके पास में सैलरी है और आप फ्रीलांसिंग करते हो, वहां पे आपको कुछ प्रॉफिट होता है तो उस केस में आपको ITR 4 भरना है जहां पे आपको कोई Capital Gains नहीं है। लेकिन अगर आपको Capital Gains है और बिजनेस इनकम है तो वहां पे आपको ITR 3 भरना है। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आपको कोई क्वेरी है तो प्लीज आपके क्वेरीज आप कमेंट में डाल दीजिए, मैं मोस्टली आपको आंसर कर दूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।